Hello guys, welcome back to our channel. तो BA Study पर आपका फिर से स्वागत है। तो जैसा कि आप जानते हैं, हम यहाँ पर BA के सभी सब्जेक्ट के syllabus को एक एक करके कंप्लीट कर रहे हैं। ऐसे ही मैं चुका हूँ आपके लिए BA के फ़र्स्ट सेमेस्टर के arthshastra का यूनिट वन लेकर। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे यूनिट वन की, और ये हमारा पार्ट फोर होने वाला है। ठीक है, पार्ट वन टू थ्री हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया और वो हमारे चैनल पर अपलोड भी हो चुका है। जिसने वो वीडियो नहीं देखी है वो हमारे चैनल पर विजिट कर कर देख सकता है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे अवसर लागत उत्पादन संभावना वक्र की, है ना। इसको हम अच्छे से समझने वाले हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि हमको पढ़ना क्या है। तो देखिए, BA के फ़र्स्ट सेमेस्टर arthshastra यूनिट वन में हमको कमी और विकल्प की समस्याओं के बारे में जानना है। है इसका हमने इंट्रोडक्शन पहले ही ले लिया है कुछ पार्टों में, जैसे कि पार्ट वन टू थ्री में आपने देखा होगा कि पार्ट वन में हमने सबसे पहले arthshastra को समझा कि arthshastra होता क्या है, क्योंकि किसी भी चीज़ को पढ़ने से पहले हमको पता होना चाहिए कि हम पढ़ किसको रहे हैं, है ना। इसी तरीके से जब हम arthshastra की बात करते हैं तो अलग-अलग लोगों ने इसकी अलग-अलग परिभाषा दी, उनको हमने एक ड्रॉ करके अच्छे से समझा। इसी इसके बाद हमने अर्थव्यवस्था को अच्छे समझा, यानी कि अर्थव्यवस्था होती क्या है सबसे पहले ये भी हमको पता होना चाहिए। फिर हमने इससे रिलेटेड कुछ बात की, जैसे कि कमी को समझा, विकल्प को समझा, है ना, समस्या किस तरीके से उत्पन्न होती है ये समझा, है ना, संतुष्टि किस तरीके से आती है वो समझा। तो बहुत सारी बातें कर चुके हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अवसर लागत, जैसे कि अभी डिस्कस किया। तो बिना किसी देरी किए चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये अवसर लागत, उत्पादन संभावना वर्ग, ये सब चीज़ें क्या होती है। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं अवसर लागत की। तो अवसर लागत सर्वोत्तम विकल्प की छोड़ी गई लागत है, यानी कि आइए इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे कि मनोज है, मनोज की सैलरी चालीस हजार है, मनोज की सैलरी चालीस हजार है और इसको एक दो अवसर मिलते हैं। एक होता है अगर ये जॉब छोड़ देता है, ये वाली गलती से छूट जाती है ये जॉब, तो इसके पास एक तो पैंतीस हजार वाली है, एक जॉब रेडी पड़ी है, उसी तरीके से दूसरी जॉब भी रेडी है इसकी तीस हजार। तो अगर मनोज की जॉब छूट जाती है तो वो किधर की तरफ जाना पसंद करेगा? तो आसान सा इसका आंसर है, वो इस तरफ जाना पसंद करेगा। यानी कि दो अवसरों में से सबसे अच्छा विकल्प जो होता है वो हमारा क्या होता है, अवसर लागत कहलाती है। यानी कि ये हमारी जो हो जाएगी पैंतीस हजार, ये मनोज की अवसर लागत हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको अवसर लागत अच्छे से समझ आया। अब बात करते हैं उत्पादन संभावना वर्ग है। उससे पहले हम एक एग्जाम्पल लेते हैं और उसको समझते हैं। जैसे कि हमारे पास बीस लाख रुपए हैं, बीस लाख हमने आ, किसी से लिए, हमने दो चीज़ों को समान यानी दो सामान को उत्पादन करने के लिए बोली। या तो देखिए एक एग्जाम्पल से समझते हैं, ये एक एरिया है जिसमें हमको दो चीज़ें बनानी है, या तो हम इसमें पार्क बना सकते हैं या फिर हम इसमें स्कूल बना सकते हैं, या फिर दोनों भी बना सकते हैं, है ना। तो देखिए मेरे पास बीस लाख रुपए हैं, या तो मैं इसको बीस लाख रुपए पूरे स्कूल में लगा दूं, ठीक है, या पूरे 20 लाख रुपए मैं किसमें, पार्क में लगा दूं, ठीक है, स्कूल में लगा दूं या फिर पार्क में लगा दूं, या फिर मैं करूं 10 लाख का पार्क 10 लाख का स्कूल, या फिर 8 लाख का पार्क 12 लाख का स्कूल, या फिर 12 लाख का पार्क 8 लाख का स्कूल। यानी कि बहुत सारी संभावना उत्पन्न हो जाएगी जब मैं इनके उत्पादन की बात करूंगा। इसी तरीके से जब मैं दो चीज़ों का उत्पादन करता हूं तो उसमें भी बहुत सारी संभावना हो जाती है, बहुत सारी संभावना आ जाती है, क्योंकि मेरे पास संसाधन क्या होती है, सीमित है। सीमित संसाधन में मेरे को दो चीज़ का उत्पादन करना है तो बहुत सारी संभावना आ जाएगी। उन्हीं संभावनाओं को जब हम वक्र पर शो करते हैं वही हमारा उत्पादन संभावना वक्र कहलाता है। आइए उसके एक बार परिभाषा को देखते हैं। ये दो वस्तुओं के संभावित संयोजनों के वक्र प्रतिनिधित्व को संदर्भित करता है जिन्हें दिए गए संसाधनों और प्रौद्योगिकी के साथ उत्पादित किया जा सकता है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा एग्जाम्पल के साथ। जैसे कि जब हमको दो चीज़ों का उत्पादन करना पड़ता है तो उसकी बहुत सारी संभावना होती है। उन्हीं संभावनाओं को जब हम एक वक्र पर शो करते हैं वही हमारा उत्पादन संभावना वर्ग होता है। अब इसी तरीके से वर्ग बोल रहा हूँ, वक्र होता है। अब इसी तरीके से हमारे और कुछ भी नाम है इसके वक्र के, जैसे कि इसे परिवर्तन वक्र भी कहा जाता है, परिवर्तन सीमा भी, उत्पादन संभावना सीमा भी और परिवर्तन सीमा के रूप में भी जाना जाता है। यानी कि इसके बहुत सारे नाम हैं, तो आप घबराइएगा मत। जब अगर आ जाए आपका ये नाम आ जाए, ये नाम आ जाए, मतलब एक ही है, ये पूछ रहा है, तो आसान सा है, समझ आ चुका है, आराम से लिख दीजिए। अब इसको एक एग्जाम्पल से समझाया गया है, जैसे कि एक वक्र पर दिखाकर, जैसे कि यहाँ पर संभावना, इतनी कुछ संभावना हुई जब हम गिलास और कुर्सी बना रहे हैं, दो चीज़ों का हमको उत्पादन करना है, यहाँ पर गिलास और कुर्सी का एग्जाम्पल लिया गया। अब देखिए जब मेरे पास कुछ पैसे हैं तो उन सब पैसों को अगर मैं गिलास में लगा दूंगा तो कुर्सी बना ही नहीं पाऊंगा, कुर्सी का उत्पादन जीरो होगा। इसी तरीके से बी संभावना, या तो मेरे पे बी संभावना ये है कि मैं 14 ग्लास बना दूं और एक कुर्सी भी बना देता हूँ, है ना, यानी कि इधर का संसाधन थोड़ा इधर भी इस्तेमाल कर लिया, संसाधन से मतलब है पैसा। अब इसी तरीके से यहाँ पर सी है, यहाँ पर 13 गिलास बनाऊंगा तो दो कुर्सी बना सकता हूँ, 12 गिलास बनाऊंगा तो 3 कुर्सी बना सकता हूँ, 11 बनाऊंगा तो 4 बना सकता हूँ और 10 बनाऊंगा तो 5। यानी कि अलग-अलग संभावना है। जिस तरीके से हम संसाधनों को बांट देंगे तो हमारा क्या होगा, एक चीज कम हो जाएगी, दूसरी चीज बढ़ जाएगी। समझ आया? इस तरीके से इसी चीज को जब हम एक वक्र पर बना देते हैं वही हमारा उत्पादन संभावना वक्र बन जाता है। जैसे कि यहाँ पर समझते हैं, जब हम 15 ग्लास बना रहे थे तो कुर्सी का उत्पादन जीरो हो रहा था, यानी कि 15 हमने यहाँ पर ये सब चीज क्या है, ये हमारी गिलास है, ठीक है, और ये हमारा कुर्सी है। तो इस तरीके से देखिए जब हम गिलास 15 बना रहे हैं तो हमारा कुर्सी का उत्पादन जीरो हो रहा है, और जब हमने 14 ग्लास बनाए तो एक कुर्सी बन रही है, यानी 14 ग्लास बन रहे हैं तो एक कुर्सी बन रही है।
देख रहे हो? अब इसी तरीके से अगर थर्टीन ग्लास बन रहे हैं तो दो कुर्सी बन रही है, थर्टीन ग्लास बन रहे हैं तो दो कुर्सी बन रही है, अगर ट्वेल्व ग्लास बन रहे हैं तो थ्री तीन कुर्सी बन रही है, इलेवन ग्लास बन रहे हैं तो चार कुर्सी बन रही है, अगर दस गिलास बन रहे हैं तो पाँच कुर्सी। इस तरीके से हमने इसका वक्र बनाया। तो यही था हमारा उत्पादन संभावना वक्र। अब इसी तरीके से ये अलग-अलग बिहेव करता है, उसको भी हम अगली वीडियो में समझेंगे। आज की वीडियो में हमने ये जो भी समझा है, उम्मीद करता हूँ आपको सब समझ में आया होगा। अगर कुछ भी डाउट लगता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू सो मच.